आप सबसे हो गया था जम पहुंच के हैं 17 में के शिर्वदान में एक बल एक भरोसा और उसके आधार पर आगे बढ़ना तो एक बल किसका हुआ परमपिता परमात्मा का ग्यान का आध्यात्मिक बल शेक्तियों का गुणओ का बल, एक भरोसा किसका हOWा, वरमटर्म परमा तो मेरा साथ ही है, वो मुझे मदद करेंगे, वो मुझे हेल्प करेंगे ہła चीज को अचीज को अचीव करने में, और दूसरा बल, दूसरा भरोसा, और लोग между क्या बोलते हैं, और लोगि पोस्त फूज उनके कॉंटाट्स उनके थू काम करवाना और फिर मैनुपलेशिन यूज करना टैक्टिक्स यूज करना और उको बटरिंग करना चाप्रूसी करना गिफ्ट्स देना और क्या क्या चीज होती है बोलते हैं घूस देना यह सारी चीज से करना वह एक बल भरोसा नहीं है तो परमपिता परमात्म आज वर्दान में कहते हैं कि एक बल एक भरोसे के आधार से सफलता प्रात करने वाले क्योंकि सची लगन विगनों को सहजी समाप कर देती है जिसका दिल सचा होता है मन साफ होता है वो अपने लिए भी नहीं और किसी के लिए भी बिगन नहीं बनता है इसलिए उसका रस्ता क्लेर होता है लोग उसको रोकते नहीं और उसको रोकने वाला कोई ना होने कारण वागे बढ़ता रहता है जहां सब्शक्तिवान बाप का साथ है उस पर पूरा भोरोसा है वहां चोटी चोटी बातें ऐसे समप्त हो जाती हैं जैसे कुछ थी ही नहीं असंबब भी संबब हो जाता है यह कैसे पॉसिबल होगा कैसे हो पाएगा टाइम कम है या पैसा नहीं है धन नहीं है तरीके नहीं है लोग नहीं है हर चीज मिलनी शुरू हो जाएगी असंबभ भी संबभ हो जाता है मक्षन से बाल समान सब बातें सिध हो जाती है मक्षन से बाल निकालना असान जैसा है मक्षन से बाल निकाल दिया अपने इतना सोप्राराम से लिलाता है तो ऐसे अपने को मास्टर सरशक्तिवान समझ सवलता सुरूप बनते चलो ऐसे अपने को मास्टर सरशक्तिवान समझ सवलता सुरूप बनते चलो मैं मास्टर सरशक्तिवान आत्मा मेरे लिए हर चीज़ पोसिबल है हर चीज़ असान है मेरे लिए कि मेरा सर्व शक्तिवान परंपिता परमात्मा मेरे साथ है यह पॉसिबल कैसे है यह फीलिंग कैसे आए सर्व संकल्प नहीं यह सब कुछ आप प्रमकुमारीश में सेवेंटी का कोर्स करने के बाद में समझ सकते है और शांतिस के साथ